DNA तो आप सभी जानते होंगे डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। DNA क्या होता है? ह्यूमन बॉडी की जटिल संरचना होती है जो हमें हमारे पूर्वजों से विरासत में मिलती है। क्या होता है? हमें हमारे पूर्वजों से विरासत में मिलती है। तो वीडियो का टाइटल देख के वैसे आप समझ ही गए होंगे कि आज की वीडियो में क्या होने वाला है। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Sarita, welcome to back my channel. तो आज की वीडियो में वो five interesting and amazing fact about DNA, तो हम बताने वाले हैं वो कौन से 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वो कौन से 5 interesting and amazing fact है DNA के। तो फैक्ट नंबर 1, DNA यानी कि डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। ये तो आप सभी जानते हैं DNA की फुल फॉर्म क्या होती है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। DNA दरअसल अणुओं की घुमावदार एवं सीढ़ीनुमा संरचना होती है। क्या होती है? घुमावदार और सीढ़ीनुमा स्ट्रक्चर होती है DNA की। आप साइड में देख सकते हैं ये घुमावदार है और सीढ़ीनुमा स्ट्रक्चर, जिसमें क्या होता है, जीवों की विशेषता और उनके अनुवांशिक लक्षणों के बारे में जानकारी रहती है। जो DNA है इसमें क्या होता है, जितने भी लिविंग जीव है, जितने भी लिविंग जीव है इनकी विशेषताएं और इनके लक्षणों की क्या होती है, जानकारी रहती है। तो फैक्ट नंबर 2, तो चलिए आगे बढ़ते हैं फैक्ट नंबर 2 की तरफ। फैक्ट नंबर 2, जैसे कि आप सब जानते हैं हमारे पूर्वज बंदर थे, तो ये तो सभी जानते हैं हमारे पूर्वज क्या थे, बंदर। तो शायद यही वजह है हमारे DNA यानी कि ह्यूमन DNA का 95%, कितना 95% DNA चिंपैंजी बंदर के DNA से 95% DNA समान होता है। यानी कि ह्यूमन का हमारा 95% DNA और चिंपैंजी बंदर का 95% DNA दोनों का क्या होता है, इक्वल सेम होता है, समान होता है। तो चलिए ये तो हो गई फैक्ट नंबर 2 की बात, बढ़ते हैं फैक्ट नंबर 3 की तरफ। फैक्ट नंबर 3, आपको जानकर हैरानी होगी कि ह्यूमन DNA यानी कि हमारा DNA, मानव शरीर का DNA का 50% यानी कि जो DNA है उसका 50% DNA केले के DNA के 50% समान होता है। यानी कि केले का DNA और ह्यूमन का DNA दोनों का 50-50% DNA मिलाया जाए तो दोनों का DNA सेम होगा। हाँ जी, खाने वाला केला जिसको हम खाते हैं उस केले का DNA और हमारा DNA 50% इक्वल होता है।
तो चलिए चलते हैं फैक्ट नंबर फोर की तरफ।
फैक्ट नंबर फोर में क्या होता है?
अगर आपके DNA को फैलाया जाए, जी हाँ, आपके DNA को फैलाया जाए तो वह पृथ्वी से, जहाँ पे हम रह रहे हैं, पृथ्वी से सूर्य तक, यानी कि पृथ्वी से सूर्य तक 600 बार आ जा सकता है, यानी कि 600 बार आ भी सकता है और जा भी सकता है। इतनी लंबाई होती है, आप आइडिया लगा सकते हैं कि DNA कितना लंबा होता है जो पृथ्वी से सूर्य तक 600 बार आ जा रहा है। तो ये तो हो गई फैक्ट नंबर फोर की बात। तो बढ़ते हैं फैक्ट नंबर फाइव की तरफ। Fact number five, fact number five यह है कि DNA जो होता है इंसान की हर एक कोशिका में प्रेजेंट होता है। ये तो आप सभी जानते हैं, जो ह्यूमन बॉडी है वो बहुत सारी सेलों से मिलकर बनी है। ये तो आप सभी जानते हैं, जैसे सबसे पहले एक सेल बनी, सेल से बहुत सारे सेल मिलके ग्रुप बना, जिसको सेल ग्रुप को क्या बोलते हैं, टिश्यू। टिश्यू से ऑर्गन्स बने, ऑर्गन्स से ऑर्गन सिस्टम बना, ऐसे बनी पूरी ह्यूमन बॉडी। अगर आपको ये डिटेल में पढ़ना है तो मैंने वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हैं, जाके पढ़ सकते हैं। तो जैसे मैं अभी फैक्ट नंबर फाइव की बात कर रही थी, फैक्ट नंबर फाइव क्या था? फैक्ट नंबर फाइव यानी कि जो DNA होता है इंसान की हर एक सेल में प्रेजेंट होता है, यानी कि जितने भी लिविंग जीव हैं उनकी हर एक सेल में प्रेजेंट होता है क्या, DNA. और हाँ, नोट करने वाली बात है, केवल आरबीसी को छोड़कर, आरबीसी भी तो सेल है ना, तो आरबीसी को छोड़कर बाकी सभी सेल में प्रेजेंट होता है DNA. आरबीसी को छोड़कर ऑल सेल में प्रेजेंट होता है DNA. तो DNA अगर कोई पूछने लगे DNA होता कहाँ है, सेल में प्रेजेंट होता है, लेकिन सेल के अंदर किस में प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में। किस में होता है, सेल होती है, फिर सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, उसके अंदर प्रेजेंट होता है। लेकिन सेल के अंदर न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है DNA, लेकिन एक परसेंट डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, यानी कि जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो भी सेल में प्रेजेंट होता है, उसके अंदर भी एक परसेंट डीएनए होता है, उसको माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए बोलते हैं। और जो सेल के अंदर न्यूक्लियस में DNA होता है उनको उसको नाभिकीय डीएनए बोलते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट में ज़रूर बताना ये फैक्ट कैसे लगे आपको, हमारी दी हुई जानकारी कैसी लगी। लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching my video.